मेरा नाम राकेश कुमार है। मैं उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूं। मैं एक काम करने वाला लड़का हूं। मैंने अपने परिवार के आर्थिक स्थिति के कारण ज्यादा पढ़ाई नहीं कर सका हूं। अपने काम को लेकर मैं बहुत ज्यादा चिंतित रहता हूं, लेकिन मेरी उम्र काफी हो रही है। जब मैं यह कहानी लिख रहा हूं, मेरी उम्र लगभग 22 साल है, लेकिन अभी तक ना मेरी शादी हुई है और ना ही मेरी कोई गर्लफ्रेंड है। कुछ दिन पहले की बात है, मैं कुछ काम के खातिर किसी के घर काम करने गया था। जब मैं वहां काम कर रहा था तो मुझे बचाने को चीज की जरूरत पड़े। मैंने वहां के रह रहे फैमिली मेंबर से किसी भी चीज को मांगने के लिए आवाज लगाई थी, लेकिन उधर से एक लड़की आए थे सामान देने के लिए। वह लड़की देखने में काफी ज्यादा सुंदर और बेहद शांत और अच्छे स्वभाव के थे। लड़की को देखते हैं मेरा मन काफी ज्यादा विचलित हो उठा था। जब मैं उस लड़की से सामान अपने हाथों से ले रहा था तो मेरा हाथ थोड़ा सा उस लड़के के हाथ से छू गया था। मैंने अपना काम खत्म किया और फिर वहां से चला गया। उस दिन बाद मैं जब फेसबुक पर पेज को स्क्रॉल कर रहा था तो मुझे उस लड़के की एक छवि दिखाई दिया। पहले तो मुझे विश्वास नहीं हुआ कि यह वही लड़की हो सकती है, लेकिन जब मैंने उसके प्रोफाइल में खोला और देखा तो उसने उसकी एड्रेस तथा उसके और भी दोस्तों की फ्रेंड लिस्ट में शामिल थी। सोशल मीडिया पर उसकी बहुत सारी फोटो भी पोस्ट की गई थी, जिस कारण से मैं उसे अच्छी तरह से पहचान गया था। सबसे पहले मैंने उनकी प्रोफाइल का स्क्रीनशॉट लिया, क्योंकि हो सकता है मैं कुछ प्रोफाइल को भूल जाऊंगा और फिर मुझे ढूंढने में काफी ज्यादा वक्त लग जाए। इसी कारण से मैं उसकी प्रोफाइल का स्क्रीनशॉट लिया है और फिर उसके पास अपनी फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज दिया था। जैसे ही मैंने उसके पास अपनी फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी थी, मैं बाहर बाहर अपनी फेसबुक को खोलकर चेक कर रहा था कि कब मेरा फ्रेंड रिक्वेस्ट वह लड़की एक्सेप्ट करेगी या नहीं करेगी। मेरा मन बहुत ज्यादा विचलित हो रहा था। अचानक दो तीन दिन बाद मेरे फेसबुक पर नोटिफिकेशन बार में एक मैसेज आया कि वही लड़की है, मेरे फ्रेंड रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट किया है। मैंने तुरंत ही अपने फेसबुक अकाउंट को खोला और फिर उसके सारे प्रोफाइल को सही से चेक करने लगा था। उस वक्त वह लड़की अपने फेसबुक को बंद कर कर चली गई थी। मैंने सोचा कि वह लड़की अपना फेसबुक अकाउंट को खोलती है, कब एक्टिव रहती है, इसकी जानकारी मुझे नहीं थी। इसी कारण से मैं उस समय से फेसबुक पर बहुत ज्यादा समय व्यतीत कर रहा था कि किसी भी वक्त हुआ लड़की ऑनलाइन दिख जाए। हालांकि मुझे एहसास था कि वह लड़की भी मुझे पहचान गई होगी, तो भी उन्होंने मेरी फेसबुक फ्रेंड रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट किया था, लेकिन अभी तक भी मुझे उससे किसी प्रकार का फेसबुक पर कोई भी बातचीत नहीं हुआ था। ऐसे में मैं फेसबुक पर काफ़ी दिनों से इंतज़ार करता रहा कि वह ऑनलाइन आएगी और मैं उसे चैटिंग करूंगा।
एक दिन जब मैं अपना फेसबुक चला रहा था तो मैं जब उसे प्रोफाइल में चेक किया तो देखा कि वह लड़की ऑनलाइन है। मैंने देखना करते हुए तुरंत ही उसके पास मैसेज भेजना चालू कर दिया। सबसे पहले मैंने हाय लिखकर भेजा हुआ कि मैसेज तो देख रही थी, लेकिन कुछ रिप्लाई नहीं दे रही थी। लेकिन जब मैं फेसबुक बंद करने वाला ही था तभी अचानक एक मेरे मैसेंजर पर मैसेज आता है और मैसेंजर के नुक से आवाज़ मेरे कानों पर पड़ती है। मैं इस आवाज़ को सुनने के लिए बहुत बेकरार था। मुझे पक्का यकीन था कि यह मैसेज वही लड़की ने किया है। ऐसे में मैसेंजर खोलने में उस टाइम मुझे एक सेकंड का भी कम टाइम लगा था। जब मैंने अपनी मैसेंजर खोला तो वह लड़की मेरे फेसबुक चैट पर भेजे गए टेक्स्ट का रिप्लाई किया था। ये देखकर मैं बहुत ज्यादा खुश हो गया था। इस लड़के को मैं मन ही मन चाहने लगा था। वह लड़की अब मुझसे बात करने लगी है। दोनों में धीरे धीरे बातचीत होता गया और धीरे धीरे ज्यादा बातचीत होने लगा था। मैं जब भी अपने काम से फ्री होकर घर आता था तो सबसे पहले मैं मैसेंजर खोलकर उस लड़की के पास मैसेज किया करता था। काम के वक्त भी मुझे जब भी मौका मिलता था मैं उसे बारह मैसेज कर लिया करता था। हम दोनों का प्यार आप ज्यादा होने लगा था। हमारी मैसेज दिन प्रतिदिन बहुत ज्यादा लंबे घंटों तक होती जा रही थी। कई कई दिन दो महीने रात के दो बजे तक मैसेज पर बात किया करते थे। मुझे अब उसके बिना जीने की कोई चाह नहीं थी, लेकिन मैं एक बहुत ज्यादा मध्यम परिवार से संबंध रखता था क्योंकि मेरे पिताजी नहीं थे। मैंने सहारा परिवार का सिर्फ मैं ही था। मैं जब काम करके घर आता था तो उन्हीं पैसों से हमारा घर का पालन पोषण होता था। अग्रवाल लड़की का बात किया जाए तो बादल की अच्छी खासी परिवार से आती थी। उनका के साथ जी की सरकारी नौकरी थी, जिस कारण से वह अच्छे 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 कपड़े पहना करती थी तथा बहुत सारी फैसिलिटी सदा सुख सुविधाओं के साथ अपने घर में रहती थी। ऐसे में मेरा उससे शादी करने का विचार बहुत ज्यादा गलत हो रहा था। अगर मैं उस लड़की से या उसके पिताजी से अपनी शादी के बाद करने के लिए जाता तो मैं जब उससे बात करता था तो अपने मन में सोच रहा था कि हमारी शादी होगी कि नहीं होगी, क्योंकि अमीरी गरीबी का फासला होता है, वह बहुत बड़ा फैसला होता है और कोई भी अमीर आदमी अपनी बेटी की शादी कोई गरीब लड़के से नहीं करेगा। अब तक हम लोगों का बातचीत है फेसबुक से लेकर व्हाट्सएप पर आ गया था और व्हाट्सएप कॉलिंग पर भी हम लोग कॉल किया करते थे। उम्मीद से भरे मैसेज वह लड़की मुझे किया करती थी, लेकिन उस लड़की को भी नहीं पता था कि आगे क्या होने वाला है। हालांकि बोला कि कभी भी मेरे बात से एक शौक नहीं थी। वह तो कहते थे कि अगर हमारे माँ बाप मानते हैं शादी को लेकर तो ही मैं करूंगी, वरना जहां मेरी माता पिताजी करेंगे शादी करने के लिए मैं वही करूंगी। इस बात को लेकर मेरी ओर चिंता बढ़ती जा रही थी। किसी लड़की अभी भी शादी करने के लिए मुझे तैयार नहीं था। वहां सारा बात अपने माता पिताजी के ऊपर छोड़ दिया था।
कुछ समय बीत जाने के बाद वह लड़की मेरे पास मैसेज थोड़ा बहुत काम करने लगे थे। मैंने जो पूछा कि मेरे पास आजकल तुम्हारा बहुत कम मैसेज और कॉल आने लगा है, वहां की कहती है कि मेरे पिताजी मेरी शादी कहीं और करने के लिए कह रहे हैं और मेरी लड़का ढूंढने के लिए लोगों तथा हमारे रिश्तेदारों को बताया गया था। इतना बात सुनते ही मेरा मन बहुत ज्यादा उदास हो गया। मेरा मन हो रोने का मन कर रहा था, लेकिन मुझे परिवार को भी संभालना था, मुझे घर परिवार भी चलाना था। इस कारण से मैं उस पर ज्यादा ध्यान नहीं दे सका। उस दिन तो यह बात सुनकर मैं काम पर चला गया था। जब मैं काम पर गया था तो मुझे वहां बिल्कुल भी काम में मन नहीं लग रहा था। अब तो मुझे हर वक्त उसी की चिंता सता रही थी। मन परेशान होकर मैं उस दिन काम से घर थोड़ा जल्दी आ गया था। जहां मैं काम करता था उसे कह दिया कि मेरी तबीयत थोड़ी खराब लग रही है, इसीलिए मैं आज जल्दी जाऊंगा घर। घर आकर मैं अपने रूम में चला गया और वहां सोने का प्रयास करने लगा था, लेकिन नींद का तो दूर दोस्तों का पता नहीं था। काफी देर सोने के बावजूद भी मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैं अपनी गरीबी के कारण उसके घर रिश्ता लेकर भी नहीं जा सकता था। उससे बातचीत भी कम हो गई थी। न जाने वो कैसे रहती होगी और न जाने उसका विवाह कहाँ होगा। अचानक एक दिन मेरे मैसेंजर में मैसेज आया कि मेरी शादी फिक्स हो गई है, मेरी शादी तैंतीस तारीख को है, तुम शादी में आना चाहो तो आ सकते हो। मैंने मैसेज देखा, बिना कोई रिप्लाई की होगी, मैंने फेसबुक पर बंद कर दिया। उसके बाद से लेकर आज तक मैंने फेसबुक को बहुत कम इस्तेमाल करता हूं। साथ ही एक दिन मैंने अपनी फेसबुक आईडी खोलकर उस लड़के को अनफ्रेंड कर कर ब्लैक लिस्ट में डाल दिया था। उस लड़की से मुझे व्हाट्सएप पर भी बात होती थी, वहां से भी मैंने उसे ब्लॉक कर दिया था उसे भुलाने के लिए। लेकिन प्यार यह सब नहीं मानता है। मैंने तो अपनी पूरी श्रद्धा के साथ उसे प्यार किया था, लेकिन मैं अपनी गरीबी के कारण नहीं उससे शादी नहीं कर पाया था। मेरे परिवार वालों को भी इस बात की जानकारी बिल्कुल भी नहीं थी। मैं अंदर ही अंदर कितना दुख लेकर जी रहा हूं। अब तो मेरा काम बस काम पर जाना और घर आना होता था। तब मेरा मन बिल्कुल भी कहीं नहीं लगता था। हमेशा मन विचलित हो जाता था। किसी किसी समय तो मैं बेचैन हो जाता था। परिवार वाले मेरी इस परिस्थिति के बारे में बिल्कुल भी अंदाजा नहीं लगा सकता था, क्योंकि उन लोगों को कुछ भी मैंने बताया भी नहीं था। जिसे मैंने प्यार किया था, मैंने पूरी जिंदगी उसी नहीं भूल पाया था। जब भी वह मुझे याद आया करती थी, मैं अपनी किस्मत को दोषी मानकर अपने आप को समझा लिया करना था, क्योंकि अगर मेरे घर वाले उसके घर रिश्ता लेकर जाता तो भी उसके घर वाले नहीं मानते, क्योंकि मेरे वास्ते की स्थिति और मेरे घर के आधार इतनी अच्छी नहीं थी। वह लड़की मेरे घर में रह सकते थे।